Hello everyone, welcome to Education Rise. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर ने क्लास टेंथ के लिए, है ना, आप यहाँ पे देख सकते हैं कक्षा 10 2023 की जो बोर्ड परीक्षा होने जा रही है उसकी विवरणिका जारी करी है। यानी इसके जो इसका जो कंप्लीट पाठ्यक्रम है, आपका परीक्षा का पाठ्यक्रम और साथ ही साथ जो अंक विभाजन है उसको जारी किया है। तो आज की इस क्लास में हम कंप्लीट आपका सिलेबस देखेंगे, साथ ही साथ अंक विभाजन देखेंगे कि किस तरीके से आपके आपका प्रश्न पत्र आएगा। तो ये कंप्लीट हम इसमें देखने वाले हैं। ये आपको पीडीएफ भी मैं अवेलेबल कराऊंगा। या आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके जो सब्जेक्ट हैं, विषय जैसे इंग्लिश, हिंदी अनिवार्य है, अंग्रेजी अनिवार्य है, उसके बाद आपकी जो तृतीय भाषा है, और फिर विज्ञान, सामाजिक, गणित, व्यावसायिक शिक्षा, और उसके बाद है ना राजस्थान का इतिहास एवं संस्कृति, और फिर है शारीरिक एवं स्वास्थ्य शिक्षा, सूचना प्रौद्योगिकी और सूचना प्रौद्योगिकी अवधारणा। तो ये जो आपके विषय हैं और ये सारे सैद्धांतिक विषय, समयावधि इनकी रहेगी आपके बोर्ड एग्जाम्स की सवा तीन घंटे की, और एग्ज़ाम का जो पेपर होगा वो अस्सी अस्सी नंबर का आपका होगा। स्कूल स्तर से जो आपके सत्रांक भेजे जाएंगे वो 20 में से भेजे जाएंगे, जिसमें 10 तो आपका स्थानीय परीक्षा का परसेंटेज रहेगा, 5% आपके रहेंगे प्रोजेक्ट के, 3 आपके रहेंगे उपस्थिति के और 2 रहेंगे आपके बिहेवियर के। तो इस तरीके से कुल जो आपका सत्रांक है वो रहेगा 20 नंबर का, और योग है आपका 100 नंबर का, यानी अपूर्णांक रहेगा, और उत्तीर्णांक यानी आपको मिनिमम कम से कम आपको 33 नंबर लाने होंगे। तो ये आपका सिलेबस है। और अब हम सब्जेक्ट वाइज देखते हैं किस किस सब्जेक्ट में कौन कौन से चैप्टर से किस तरीके से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। हम इसका अंक विभाजन भी देख लेते हैं। आप बात करते हैं उपस्थिति की कि जैसे उपस्थित आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आपका है ना उपस्थिति के जो आपके 3 अंक भेजे जाने हैं तो वो किस तरीके से भेजे जाएंगे। तो उपस्थिति जिनकी 75% से लेकर के 80% तक है उनको 1 अंक मिलेगा। 81% से लेकर के 85% तक जिनको जिनकी उपस्थिति क्लास में रहती है उसको 2 अंक मिलेंगे, और 86 से लेकर के 100% तक उपस्थित रहने वाले विद्यार्थियों को पूरे 3 अंक मिलेंगे। 2 अंक आपके कक्षा में सहभागिता, व्यवहार और अनुशासन के होंगे, ठीक है, 2 अंक इस तरीके से होंगे। तो ये 3 और 2 5 अंक हो गए। उसके बाद 5 अंक रहेंगे आपके प्रोजेक्ट के, प्रोजेक्ट वर्क जो आपको विषय के अनुसार आपके कक्षा आपके विषय अध्यापक जी के द्वारा दिया जाएगा। और उसके बाद 10 नंबर रहेंगे आपके टेस्टों को टेस्टों के। तो इस तरीके से आपका रहेगा 20 नंबर का सत्रांक जो है वो यहाँ से भेजा जाएगा एस यू पी डब्ल्यू का। और ये आप कंप्लीट इसे थोड़ा सा और पढ़ लीजिएगा। मैं आपको ये पीडीएफ जो है हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से उसे डाउनलोड करिएगा, ठीक है। हमारा टेलीग्राम चैनल उसे ज्वाइन कर लीजिए, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप ये पीडीएफ डाउनलोड करके अपने मोबाइल में ले सकते हैं, आप इसे कंप्लीट पढ़ सकते हैं। और इसके अलावा स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारा ऐप डाउनलोड करिए, जहाँ पर हमने आपके सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोज़ अपलोड करे हैं, हमने कोर्सेज लॉन्च किया है जहाँ पर हम आपको जो है वो ऑनलाइन टेस्ट भी अवेलेबल कराते हैं। इसके अलावा आपके वीडियो लेक्चर्स और सब कुछ आपको हमारे ऐप में मिलेगा। हमारे ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
सबसे पहले हम बात करेंगे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर की जो परीक्षा 2023 है, इसका पाठ्यक्रम हिंदी विषय का। तो हिंदी विषय में आप देख सकते हैं आपका जो चैप्टर जो इस तरीके से रहने वाला है आपका प्रश्न पत्र, समय रहेगा आपका सवा तीन घंटे का और पूर्णांक अस्सी नंबर है, सत्रह अंक बीस में से भेजे जाएंगे। इस तरीके से आपका टोटल प्रश्न पत्र रहेगा सौ नंबर का। सौ नंबर का जो प्रश्न पत्र है उसमें से हम बात करेंगे अस्सी नंबर की, क्योंकि बोर्ड का जो अस्सी नंबर का पेपर आएगा वो किस तरीके से आना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अपठित गद्यांश जो है आपका वो रहेगा दस नंबर का। उसके बाद रचना ये रहेगी चौदह नंबर की, व्यवहारिक व्याकरण ये रहेगी दस नंबर की, और उसके बाद आपकी जो दो पाठ्य पुस्तक हैं, पाठ्य पुस्तक एक है क्षितिज भाग दो, ये छत्तीस नंबर के प्रश्न आपके इस किताब में से पूछे जाएंगे, और कृतिका भाग दो जो है इसमें से दस नंबर के प्रश्न आपके पूछे जाएंगे। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आप देखते हैं अपठित जो बोध है इसमें एक तो रहेगा आपका अपठित गद्यांश और दूसरा रहेगा अपठित पद्यांश। तो ये पाँच नंबर का गद्यांश है, पाँच नंबर का पद्यांश है और दोनों मिला करके आपके होते हैं दस नंबर। ठीक है, तो ये दस नंबर का तो रहेगा आपका अपठित बोध। रचना में क्या क्या आएगा, तो रचना में आप देख सकते हैं कि संकेत बिंदुओं पर आधारित किसी एक आधुनिक विषय पर निबंध लेखन लगभग तीन सौ शब्दों में आपको लिखना पड़ेगा, ये रहेगा आपका छः नंबर का। पत्र लेखन औपचारिक अनौपचारिक विकल्प सहित आपको मिलेगा, ये रहेगा चार नंबर का। और विषय से संबंधित विज्ञापन लेखन पच्चीस से पचास शब्दों में आपको एडवर्टाइजमेंट करना है, यह भी रहेगा आपका चार नंबर का। तो छः और चार, चार आठ और छः, ये चौदह नंबर आपका हो गया। उसके बाद में जो आपकी व्यावहारिक व्याकरण है, तो व्याकरण में पहला जो टॉपिक है वो है पदभेद, जिसमें संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया और अव्यय है चार नंबर के, उपसर्ग और प्रत्यय हैं आपके दो नंबर के, संधि और समास है आपका दो नंबर का, और मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ पाठ्यक्रम पाठ्यपुस्तक के आधार पर पूछी जाएगी, वो रहेगी आपकी दो नंबर की। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला है आपका पाठ्यपुस्तक को पाठ्यपुस्तक और पूरक पुस्तक और पाठ्यपुस्तक जिसमें क्षितिज जो आपकी किताब है उसमें से एक व्याख्या का जो प्रश्न है वो गद्य भाग से पूछा जाएगा छः नंबर का, और एक आपका जो है वो पद्य भाग से पूछा जाएगा व्याख्या का प्रश्न, ये भी रहेगा छः नंबर का। दो निबंधात्मक प्रश्न रहेंगे, एक गद्य से और दूसरा पद्य भाग से, तो छः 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 नंबर के दोनों प्रश्न होंगे, कुल बारह नंबर का आपका ये प्रश्न, ये जो है वो प्रश्न दोनों रहेंगे। उसके बाद में आपके दो लघुत्तरात्मक प्रश्न, एक गद्य और एक पद्य से पूछा जाएगा, दो दो अंक के चार अंक के रहेंगे। चार अति लघुत्तरात्मक प्रश्न दो दो नंबर के रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न जो है वो एक नंबर का रहेगा, तो चार प्रश्न चार नंबर के रहेंगे। और किन्हीं एक रचनाकार का परिचय आपको पूछा जाएगा कि या तो कवि या फिर लेखक, चार नंबर का प्रश्न रहेगा। तो ये इस तरीके से आपकी ये मार्किंग हो गई। और आपकी दूसरी जो पूरक है पुस्तिका कृतिका, तो इसमें कृतिका में से पाठों पर आधारित तीन में से दो आपको अधि लघुत्तरात्मक प्रश्न करने हैं, प्रत्येक प्रश्न रहेगा तीन नंबर का, तो इस तरीके से आपका छः नंबर का जो है वो अंक विभाजन रहेगा। ठीक है, उसके बाद अति लघुत्तरात्मक और फिर बहुविकल्पात्मक, तो इस तरीके से आपका अंक विभाजन है। ये तो हमने बात करी है हिंदी की, और उसके अलावा हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम देख लेते हैं आपका जो पाठ्यक्रम है इंग्लिश का, इंग्लिश की बात करेंगे तो इंग्लिश में भी रहेगा आपका टाइमिंग सवा तीन घंटे का रहेगा, अस्सी नंबर का आपका पेपर आएगा, बीस सत्रांक स्कूल से भेजे जाएंगे और सौ आपका टोटल नंबर रहेगा। दोस्तों अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो या किसी प्रकार की आपकी क्वेरीज हो, कुछ भी अगर आप पूछना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप मुझे कमेंट कर लीजिए, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर लीजिए, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई दूंगा। और अगर फिर भी कोई चीज़ समझ में नहीं आई तो मुझे बताइए, तो मैं नेक्स्ट वीडियो उसी पर बना दूंगा। मैं आपको आपका जो कंप्लीट सिलेबस है उसकी तैयारी करवाऊँगा, विशेष करके हम हिंदी और इंग्लिश, है ना, हिंदी और इंग्लिश की तैयारी करेंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करिए। अब देखिए इंग्लिश की बात करते हैं तो आपके रीडिंग सेक्शन पंद्रह नंबर का रहेगा, राइटिंग सेक्शन आपका तेरह नंबर का रहेगा, ग्रामर आपकी पंद्रह नंबर की एग्जाम में पूछी जाएगी। उसके अलावा जो आपकी दो टेक्स्ट बुक हैं, पहले ये फर्स्ट फ्लाइट, इसमें से सत्ताईस नंबर के प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे, और नेक्स्ट आपकी जो सप्लीमेंट्री बुक है फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, इसमें से दस नंबर के प्रश्न आपकी एग्जाम में पूछे जाएंगे। अब आप देख सकते हैं रीडिंग सेक्शन में आपको दो अनसीन पैसेज पूछे जाएंगे और उसके बाद में ये दो अनसीन पैसेज हो गए। उसके बाद में फिर आपका राइटिंग सेक्शन आएगा, तो राइटिंग सेक्शन में आपके लेटर राइटिंग है, पर्सनल लेटर, ऑफिशियल, ईमेल, ये सारी चीज़ें पूछी जाएगी। ये सब कुछ हम हमारे इस चैनल पर आपको ग्राम, ग्रामर के जितने भी टॉपिक्स हैं वो सारे यहाँ पर हम करवाएंगे। उसके बाद में जो ग्रामर है तो ग्रामर आपकी पंद्रह नंबर की रहेगी। इसमें आपके क्या क्या आएंगे, टेंसेज आएंगे, रिपोर्टेड स्पीच आएंगे, कंजंक्शन आएंगे, रिलेटिव प्रोनाउन आएंगे, एक्टिव पैसिव आएंगे और साथ ही साथ framing questions and question tags भी पूछे जाएंगे। आपके जो टेक्स्ट बुक है फर्स्ट फ्लाइट, इसका जो प्रोज वाला सेक्शन है जिसे गद्य भाग हम कहते हैं, उसमें से उन्नीस नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और आपका जो आ, इसका जो पोइट्री वाला सेक्शन है उसमें से आठ नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। और फुटप्रिंट्स विदाउट फीट जो आपके सप्लीमेंट्री रीडर है उसमें से दस नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और कंप्लीट इसकी जो आ, इसकी तैयारी है वो हमारे चैनल पर हम आपको करवा देंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं, जो अगला आपका सब्जेक्ट है वो है यहाँ पर विज्ञान की बात करते हैं। इसमें भी सेम सवा तीन घंटे का टाइमिंग रहेगा, अस्सी नंबर का आपका पेपर रहेगा, सत्रह अंक बीस में से भेजे जाएंगे और इसमें आपके पाठों के नाम है। अब इसमें देख लीजिएगा जो अलग अलग पाठ है ना, अलग अलग पाठों में से अलग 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 जो है वो नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे फर्स्ट जो आपका पाठ है रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण, इसमें से पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। और नेक्स्ट आपका दूसरा पाठ है उसमें से छः नंबर के, तीसरे में से चार, फिर छः और फिर चार और फिर सात नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो अब आपको देख लीजिए प्रश्नों के आधार, नंबरों के आधार पर आपको उस पाठ पर विशेष ध्यान देना है। और यूनिट वाइज अगर हम बात करें तो आपकी जो फर्स्ट यूनिट है, फर्स्ट यूनिट में आपके पाँच चैप्टर हैं और पाँच चैप्टर मिलाकर के पच्चीस नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। सेकेंड यूनिट में आपके इसमें चार यूनिट है और चार यूनिट में से तेईस नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। उसके बाद में थर्ड यूनिट में आपके दो चैप्टर हैं, दो चैप्टर में से ग्यारह नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। और यूनिट फोर्थ जो है इसमें आपके पाँच चैप्टर हैं और पाँच चैप्टर में से इक्कीस नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे।
और इसके बाद यहाँ पर कंप्लीट चीज़ें इस तरीके से दी हुई हैं, आप पढ़ लीजिए। कंप्लीट आपका सिलेबस जो है वो ये ये रहने वाला है और इस तरीके से आपके बोर्ड एग्जाम्स में प्रश्न पूछे जाने हैं। आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा आपका ये तो हो गया साइंस का। साइंस के बाद में हमारा नेक्स्ट जो सब्जेक्ट है वो है सामाजिक विज्ञान। सामाजिक विज्ञान में भी सेम टाइमिंग रहेगा, सेम मार्किंग रहेगी आपकी। और यहाँ पर नंबरों की बात करते हैं तो आपके जो नंबर पहला इसमें जो यूनिट है, है ना, चार टोटल यूनिट है। पहला है भारत और समकालीन विश्व, इसके में इसमें से 20 नंबर के प्रश्न, समकालीन भारत में से भी 20 नंबर के, लोकतांत्रिक राजनीति में भी 20 नंबर के प्रश्न और आर्थिक विकास की समझ इसमें से भी 20 नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इस तरीके से आपका टोटल हो गया 80 नंबर का पेपर, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देखिए डिटेल जो आपका चैप्टर्स हैं वो इस तरीके से रहेंगे। यूनिट फर्स्ट में यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, तो इसमें फ्रांसीसी क्रांति और राष्ट्र का विचार, यूरोप में राष्ट्रवाद आदि आदि आप, आप कंप्लीट देख लीजिएगा। ये दूसरा आपका चैप्टर भारत में राष्ट्रवाद, और उसके बाद ये भाग दो है, है ना, ये सारा आपका सिलेबस रहने वाला है। मैं आपको एक बार सिलेबस दिखा लेता हूँ और इसके पीडीएफ मैं अवेलेबल करा दूंगा। आप हमारे जो हमारा टेलीग्राम चैनल है Education Rise, आप टेलीग्राम पर सर्च करेंगे Education Rise तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ ही साथ वहाँ पर जो है हम स्टडी मटेरियल आपके लिए अवेलेबल कराते हैं। हमारे जो वीडियोज़ हम यूट्यूब पर जारी करते हैं उसका नोटिफिकेशन भी आपको वहाँ पर मिलेगा। और इसके अलावा एग्जाम से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण आपके नोटिफिकेशन होते हैं उससे हम आपको समय समय पर अवगत कराते रहेंगे। तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, कंप्लीट पीडीएफ आप वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा हमारा ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां पर हमने कोर्सेज लॉन्च किए हैं, आप उन कोर्सेज को भी देख सकते हैं, ठीक है। आप देख रहे हैं ये हमने ये जो आपका सिलेबस है। उसके बाद ये परियोजना कार्य रहेगा आपका, आप देख सकते हैं इस तरीके से आपका जो है वो पाँच अंक का प्रोजेक्ट वर्क रहेगा, ठीक है, ये प्रोजेक्ट वर्क। और इसके बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट आपका सब्जेक्ट रहेगा मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स में भी आप ये सिलेबस देख सकते हैं, वास्तविक संख्याएं, बीज गणितीय, ज्यामिति, निर्देशांक, त्रिकोण, क्षेत्रमिति, सांख्यिकी, है ना, ये आपके नंबर हैं। इस टॉपिक में से कितने कितने नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, ये आपके चैप्टर्स हैं। और इसके बाद हम नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला जो आपका सब्जेक्ट है वो है संस्कृत तृतीय भाषा। संस्कृत का सिलेबस भी इस तरीके से आपका रहेगा। नंबर अंक भार जो है वो आपका इस तरीके से रहेगा। पहला जो है अपठित अवबोधनम दस नंबर का रहेगा, रचनात्मक कार्यम आपका पंद्रह नंबर का रहेगा, अप्रयुक्त व्याकरणम आपका पच्चीस नंबर का है और पठित अवबोधम आपका तीस नंबर का है। इस तरीके से टोटल अस्सी नंबर का प्रश्न पत्र आपका आएगा, ठीक है। डिटेल चीज़ें आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा। और इसके बाद में नेक्स्ट हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट में हमारा अगला जो विषय है वो है उर्दू। तृतीय भाषा में आप उर्दू इस तरीके से देख सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट गुजराती है और इसके बाद में यहाँ पे सिंधी है, सिंधी के बाद पंजाबी है और फिर हम यहाँ पे अगला जो है आपका राजस्थान का इतिहास और संस्कृति। तो राजस्थान का इतिहास और संस्कृति, इसका समय भी रहेगा सवा तीन घंटे और प्रश्न पत्र के लिए निर्धारित अंक हैं वो हैं अस्सी नंबर के, बीस नंबर के सत्रांक भेजे जाएंगे स्कूल स्तर से। और इस तरीके से आपका कुल हो गया सौ नंबर का प्रश्न पत्र। और इसमें अध्याय एक अठारह नंबर का रहेगा, उसके बाद अध्याय दो आपका रहेगा पाँच नंबर का, अध्याय तीन आपका रहेगा पाँच नंबर का, ठीक है। इस तरीके से ये आपके नंबर हैं, आप देख सकते हैं। और ये तो है आपका राजस्थान राजस्थान का जो जीके है ना, राजस्थान वाली जो आपकी। उसके बाद में आपका है ना कंसेप्ट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तो इसमें भी आपका देख लीजिए समय सवा तीन घंटे का रहेगा और थ्योरी का, और नंबर आपके सत्तर का पेपर आएगा और उसके बाद प्रैक्टिकल होगा तीस नंबर का। तो इस तरीके से आपके सौ नंबर रहेंगे। और ये यूनिट है, है ना, यूनिट वाइज आपका पूरा सिलेबस रहेगा और आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों ये हमने देखा है अभी फ़िलहाल जो है वो क्लास टेंथ के लिए विभिन्न सब्जेक्ट्स, और आपका एक जो एस यू पी डब्ल्यू है उसका भी इस तरीके से रहने वाला है। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन आप देख लीजिएगा, है ना, ये आपका एस यू पी डब्ल्यू का रहेगा। एस यू पी डब्ल्यू के बाद में यहाँ पर नेक्स्ट हम आपका जो सब्जेक्ट है वो देखेंगे शारीरिक एवं स्वास्थ्य शिक्षा। और शारीरिक एवं स्वास्थ्य शिक्षा में ये आपके अलग अलग जो चैप्टर्स हैं, है ना, और यहाँ पर अंक बाहर हैं, कौन से चैप्टर में से कितने नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, तो कंप्लीट जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है, बोर्ड के द्वारा अवेलेबल करा दी गई है। आप देख लीजिए, कला शिक्षा का भी इस तरीके से रहेगा, आप इसे कंप्लीट देखें और उसके हिसाब से तैयारी करें और एग्जाम के लिए इस तरीके से तैयार होकर के एग्जाम देने के लिए जाइए। बेस्ट ऑफ लक लक आपको एग्जाम के लिए, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.